Hello 8th class, welcomes you all in online class of Adarsh Senior Secondary School. So आज हम हमारी एक पोएम करने जा रहे हैं। पोएम नंबर है आपकी ये फिफ्थ, ठीक है, and the name of the poem is the school boy, ठीक है। सो ये पोएम करने जा रहे हैं अब हम द स्कूल बॉय। आपको नेम से ही क्लियर हो रहा होगा कि पोएम का जो नेम है, पोएम का जो, अ, समरी है वो किस चीज़ से रिलेटेड होगी। एक स्कूल का, स्कूल जाने वाला बच्चा है आप ही की तरह, उससे रिलेटेड है story. So let's get start. I love to rise in a summer morn. Morn का मतलब यहाँ पर क्या है? मॉर्निंग, यानी कि सुबह, ठीक है। तो वो क्या कह रहा है बच्चा? बच्चा अपनी, अ, जो भी उसकी इंटरनल फीलिंग है रिगार्डिंग द स्कूल वो बयान कर रहा है इस पोएम में, ठीक है। And the poet of the poem is William Blake, ठीक है। मेक श्योर दैट कि आपको पता होना चाहिए पोएम का और पोइट का नेम क्या है, ठीक है। I love to rise in a summer morn, कहते हैं वो, अ, बच्चा क्या कह रहा है कि मैं गर्मी में के मौसम में सुबह उठना बहुत पसंद करता हूँ। When the birds sing on every tree, the distant huntsman wind his horn and the skylark sing with me, oh what swe-, what a sweet company. तो बच्चा क्या कह रहा है कि मैं गर्मी के मौसम में सुबह उठना बहुत पसंद करता हूँ, जब प्रत्येक हंट्समैन का मतलब क्या होता है? शिकारी, जब प्रत्येक वृक्ष के ऊपर पक्षी गीत गाते हैं, जब शिकारी, हंट्समैन मतलब शिकारी, दूर से अपना भोंपू, भोंपू का मतलब क्या होता है? जो आवाज़ करने वाला होता है ना, ठीक है, भोंपू बजाते हैं। और चातक पक्षी, यानी कि इसमें स्काई लार्क सिंग्स का मतलब क्या होता है? चातक पक्षी है जो मेरे साथ क्या गाते हैं, सिंग, गीत गाते हैं। ओ what a company, what a sweet company, कहते हैं कितनी अच्छी कंपनी है, कितनी मधुर कंपनी का मतलब क्या होता है? संगति है, ठीक है। But to go to school in a summer morn, oh it drives all the joy away, कहते हैं लेकिन गर्मी की सुबह में स्कूल जाना मेरी सारी खुशियों को अवे नष्ट कर देता है। Under a cruel eye outworn the little one spend the day in sighing and dismay, कहते हैं सारा दिन एक निर्दयी नज़र के नीचे, मतलब कि जो टीचर है वो उसे क्या बोल रहा है बेसिकली, एक निर्दयी नज़र के नीचे थके मांदे छोटे छोटे बच्चे निराशा से क्या भरते हैं, आहे। मतलब कि बच्चे सुबह सुबह स्कूल जाने से क्या है, मतलब कि बहुत उनके लिए एक, एक जॉय नहीं होता स्कूल में जाना, स्कूल में जाकर टाइम स्पेंड करना, उनके लिए क्या होता है, एक पिंजरे के समान होता है। Uh, then at times I dropping, I drooping sit, drooping का मतलब क्या होता है यहाँ पर, झुका हुआ। And spend many an anxious hour, तो कहते हैं स्कूल में जाकर मैं क्या करता हूँ, चुपचाप जाकर बैठ जाता हूँ, और वहाँ एंशियस का मतलब यहाँ पर क्या है, चिंतित होना, ठीक है। और वहाँ पर चिंता में अपना क्या बिताता हूँ, समय बिताता हूँ। Nor in my book can I take delight, nor sit in learning's bower, कहते हैं न तो उसे अपनी पुस्तकों से प्रसन्नता मिलती है और न ही एक थका होने के कारण उसे क्या होता है, एक इंटरेस्ट बन पाता है उसकी स्टडी में। Worn through with dreary shower, कहते हैं वो क्या होता है, एक नीरस ज्ञान की, ठीक है, मतलब कि वहाँ पर ऐसी छाया में बैठा हुआ होता है जहाँ पर उसे बैठने में कोई भी किसी भी प्रकार की खुशी नहीं मिल रही होती। How can the bird that is born for joy sit in a cage and sing. कहते हैं जिस प्रकार एक जो पक्षी है वो पिंजरे में उड़ने के लिए बना है और वो पिंजरे में कैद होकर नहीं रह सकता, उसी प्रकार हम जो बच्चे हैं वो खेलने और कूदने के लिए बने हैं, ना कि पिंजरों में कैद होने के लिए। हाउ कैन अ चाइल्ड, पिंजरा क्या किसको डिनोट कर रहे हैं यहाँ पे, स्कूल लाइक अ केज, ठीक है। How can a child when fears annoy but droop his tender wing and forget his youthful spring. तो वो कह रहा है उसी प्रकार से पिंजरे में बंद पक्षी अपने पंख गिरा देता, मतलब कि अभी एक पक्षी को ज़्यादा टाइम तक एक पिंजरे में बंद रखेंगे तो उसके पक, जो उसके पंख हैं वो झड़ना स्टार्ट हो जाते हैं और वो उड़ना भूल जाता है। उसी प्रकार इस, उसी प्रकार जो स्कूल जाने वाला बच्चा है वो क्या होता है, बिल्कुल अपनी खुशी को भूल जाता है। O father and mother if buds are nipped, वो क्या कह रहा है, अब इसमें मैं आपको बर्ड्स का मतलब क्या होता है, कलियां, ठीक है, निप्ड का मतलब क्या होता है, तोड़ना। कहते हैं बच्चा क्या कह रहा है, हे माता पिता ये समझ लो यदि पौधे की कलियों को तोड़ दिया जाए और उनके फूल हवा में उड़ जाएं तो उनका क्या होगा। And if the tender plants are stripped of their joy, its springing day by sorrow and care's dismay. Sorrow का मतलब क्या होता है, उदासीनता, ठीक है, और डिस्मे का मतलब क्या होता है, निराशा। तो कहते हैं उसी प्रकार यदि जो पौधा है उसके खिलने के समय उसकी सारी खुशियों से वंचित कर दिया जाएगा तो वे गर्मी के मौसम का आनंद कैसे ले पाएंगे और गर्मी में लगने वाले फल कैसे लगेंगे। अर्थात मतलब कि इसमें बच्चा बेसिकली कहना क्या चाह रहा है कि जो बच्चे हैं वो एक नरम पौधे के समान है, यदि उनको उनके बचपन में खुशियों से दूर रखा जाएगा तो वो अपनी जो स्टडी है उसको भी इंजॉय, अब हर समय अगर बच्चों को कहा जाएगा कि सिर्फ पढ़ो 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 तो वो क्या है, एक बहुत ज़्यादा एक काइंड ऑफ इंजॉयमेंट या खुशियाँ उसे नहीं दे, उसका एक बचपन भी है, बचपन में उसे खेलना भी है, कूदना भी है, उसे सारे काम करने हैं, ठीक है। सो एक विद्यार्थी के जीवन में पढ़ाई के साथ साथ ज़रूरी क्या है, उसका बचपन भी है, उसके बचपन के खेल कूद भी हैं, ठीक है। सो बहुत अच्छी पोएम थी ये, ठीक है। आई होप आप लोगों में से भी कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जो सोचते होंगे कि स्कूल एक पिंजरा है, लेकिन मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट की जो सोच है लेकर चेंज हो गई है इसको ड्यूरिंग दैट लॉकडाउन, ठीक है, कोविड नाइन्टीन की प्रॉब्लम के कारण। So here's our poem is complete. So इस पोएम को बच्चे अच्छे से रीड कीजिए। Have a very good day.